नमस्ते, अभिवादन आपका Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, कुछ बातें हम आपसे करेंगे। सबसे पहली चीज़, ना मैं आपको मोटिवेशन दे रहा हूँ, ना मैं आपको डिमोटिवेट कर रहा हूँ। मैं जो आपसे बात करूँगा बहुत ही सीधी और सटीक होगी। बात यह है कि मैं जो आपसे कहना चाहता हूँ ये सबको पता है, प्लस आप इस पे डिसीजन नहीं ले पाते हो। मैं वही आपको डिसीजन लेने में आपकी मदद करूँगा कि आपको अपने स्टॉक में प्रॉफिट बुक करना चाहिए या नहीं, ठीक है। क्योंकि मैं ये बात पहले भी कर चुका हूँ कि अगर आप सिंपली ये डिफाइन कर लो कि आप एक ट्रेडर हो या एक इन्वेस्टर हो, तो फिर आप आराम से समझ जाओगे कि मुझे यहाँ पर क्या करना चाहिए। आपने ये कहते हुए सुना होगा बड़े-बड़े इन्वेस्टर्स को स्टॉक एक बार ख़रीदा जाता है और उसके बाद उसको रखा जाता है दो, चार, दस, पंद्रह, बीस, पचास साल, ठीक है, तब आप एक इन्वेस्टर कहलाते हो। ये बिल्कुल सही डेफिनेशन है। लेकिन स्मार्ट इन्वेस्टर कौन होता है? स्मार्ट इन्वेस्टर वो होता है जो स्टॉक को सही समय पे खरीदे। तो सही समय पे खरीदने के लिए पिछले कुछ महीनों से ओवरऑल सिनारियो में अगर हम पूरी बाज़ार को देखें तो नहीं अवेलेबल हैं बहुत सारे स्टॉक्स, लेकिन इस बाज़ार में हमेशा अपॉर्चुनिटी होती है, हम आपके लिए खोज कर निकालते रहते हैं। जैसे कि मैं आपको बता दूं कि चाहे आप कितना भी पीछे चले जाओ, अगर आप अगस्त वगैरह में जाओगे तो गोल्डन क्रॉसओवर, वहाँ पर आपको ढेर सारे स्टॉक्स सुझाए गए थे, बैंकिंग सेगमेंट के बहुत सारे स्टॉक्स थे। उसके बाद आपको नवंबर में पोर्टफोलियो मिला था, उसके बाद जनवरी में मिला था, फिर फरवरी में मिला था, फिर आपको मार्च में मिला था, ठीक है। अब आपके सामने ये चारा क्या था कि आप यहाँ पर अच्छे अच्छे स्टॉक्स सेलेक्ट करते और आपको बढ़िया परफॉर्मेंस मिलती। जी हाँ, मिली भी, और क्योंकि बाजार भी वहाँ से काफ़ी ऊपर आई है तो हमारे पोर्टफोलियो को काफ़ी सपोर्ट मिल गया। लेकिन अब मैं आपसे कह रहा हूँ, आप अगर यहाँ पर कुछ खरीदोगे तो आपका पोर्टफोलियो उस हिसाब से नहीं चलेगा जैसा नवंबर वाला चल गया, जनवरी वाला चल गया, ठीक है। फरवरी वाला आप देख लीजिए, फरवरी वाले की परफॉर्मेंस जनवरी और नवंबर वाले से कम है। अब जो मार्च में आपको पोर्टफोलियो दिया गया उसकी परफॉर्मेंस ठीक है, लेकिन अगर आप कंपेयर करोगे नवंबर और जनवरी से तो काफ़ी नीचे है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर आपके साथ बाजार खड़ी थी, लेकिन यहाँ आपके साथ बाजार नहीं खड़ी है, इसीलिए ऐसा हो रहा है। तो मैं ये बात आपको क्यों रिपीट किया? इसलिए किया कि आप यहाँ पर अगर कुछ खरीदना चाहते हो या प्रॉफिट बुक नहीं करना चाहते हो तो आप ये देख लो कि आप कम से कम एक साल, दो साल, तीन साल के लिए हो बाजार में या नहीं। अगर आपका माइंडसेट ट्रेडर वाला है कि नहीं नहीं मुझे प्रॉफिट बुक करके निकल जाना चाहिए, मुझे तकलीफ़ हो रही है, तो आपको बिल्कुल निकल जाना चाहिए। लेकिन तकलीफ़ मुझे यहाँ समझ में आती है आप लोगों की, जहाँ पर आप लोग ये कहते हो कि मैं एक ट्रेडर तो हूँ लेकिन मैं स्टॉप लॉस नहीं लूँगा, तो फिर आप एक इन्वेस्टर की कैटेगरी में जाते हो। इन्वेस्टर स्टॉप लॉस नहीं लेता, इन्वेस्टर एक जोन ढूंढने की कोशिश करता है कि अब वो स्टॉक को एवरेज कहाँ करे। आप हो ट्रेडर लेकिन माइंडसेट आपका इन्वेस्टर वाला है। अब ये तकलीफ आपको पता है कब देगा? जब बाजार गिरेगी। आप यहाँ पर कुछ अगर कोई स्टॉक खरीद लेते हो इस जगह पर जहाँ पर भी बाजार खड़ी है, तो आपकी तकलीफ पता है क्या हो जाएगी? तो आपकी तकलीफ ये हो जाएगी कि आपको लॉस हो जाएगा। और फिर जब आप 10-15 परसेंट बीस परसेंट के लॉस में बैठे रहोगे और जब आपका प्राइस वापस आ जाएगा कॉस्ट पे, तो आप सोचोगे बस मुझे 1-2 परसेंट मिल जाए मैं निकल जाता हूँ। ये आपके साथ हुआ है या नहीं? और ये चीज़ अगर बार बार आप कराना चाहते हो, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि ये मेरे साथ कभी नहीं हुआ, बहुत बार हुआ। और इसी चीज़ से मैंने सीखा कि इस बाज़ार में रूल्स की क्या अहमियत होती है। फिर मैंने रूल बनाया और आप विश्वास नहीं करोगे, आप भी ये काम करके देखो, आपको बहुत बड़ा लीप मिल जाएगा, बहुत बड़ी बहुत बड़ा एडवांटेज मिल जाएगा आपको। किस किन सब चीज़ों से, जब आप ये डिफाइन कर लोगे कि अगर मैं ट्रेडर हूँ तो मेरा माइंडसेट ट्रेडर वाला है अगर, तो मैं स्टॉप लॉसेस एंड टारगेट्स को मेंटेन करूँगा। ठीक, अब जैसा कि मैंने कहा कि आपके पोर्टफोलियो को ये सपोर्ट अगर बाजार नहीं दे पाएगी तो फिर आपका पोर्टफोलियो परफॉर्म कहाँ से करेगा? क्योंकि हम अपने स्टॉक्स का सिलेक्शन कहाँ से करते हैं? इसी बाजार से करते हैं जो बाजार हमारे सामने चलती है। और आपने देखा होगा कि बाजार में जो पिछले 4-5 दिन से मोमेंटम आया है ये बिल्कुल अनएक्सपेक्टेड है। ग्लोबल मार्केट्स को देखकर, ग्लोबल मार्केट्स की मजबूती को देखकर आया हुआ है। हम अपनी कमजोरी, जो हमारे यहाँ पर्सनल लेवल पे, लेवल्स पे कमजोरी है, उसको बिल्कुल नज़र नज़रअंदाज कर रहे हैं। और इसका खामियाजा हमको कब भुगतना पड़ेगा? जब ग्लोबल मार्केट्स नेगेटिव होंगी। कभी भी हो सकती हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कल से बाजार गिरने लगेगी, लेकिन अगर आपने अभी भी ये माइंडसेट नहीं चेंज किया कि आप कुछ भी करोगे, स्टॉप लॉस नहीं लोगे, ऐसा कर दोगे वैसा कर दोगे, तो आपको तकलीफ हो जाएगी। अगर आप प्रॉफिट्स में हो तो समझो कि ये प्रॉफिट आपको बुक करना है या ये प्रॉफिट आपके किसी काम का नहीं है। मतलब क्या कि अगर मैं स्टॉक 10 साल के लिए खरीदा हूँ, वो स्टॉक 15-20% ऊपर नीचे हो गया, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ना चाहिए। समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ? और अगर आप शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर हो तो TRADING सीखो, स्विंग TRADING सीखो, ये आपकी मजबूरी है, आपको सीखना ही पड़ेगा। ठीक है, अगर आप नहीं सीखोगे, आपको लगता है कि आप पोजिशनल ट्रेड करके राजा बन जाओगे, तो ये आपकी सबसे बड़ी गलतफहमी है। आपके 1 महीने, 2 महीने, 3 महीने, 6 महीने की कमाई बाजार एक हफ्ते में लेकर जाएगी। फिर से कह रहा हूँ, बाजार एक हफ्ते में लेकर जाएगी। जब निफ्टी गिरेगी हवा नहीं लगेगी, और उसकी तैयारी आप आज से कर लीजिए, फिर मत कहना कि कुछ कर ना सके। I hope मैंने आपको प्रॉपर चीज़ें समझा दी। अब जैसे कि कुछ स्टॉक्स की आपके सामने मैं लिस्ट रखूँगा, ठीक है, तो आ, आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक नहीं करोगे तो क्या करोगे? जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक रिजल्ट बहुत ही अच्छा है, ठीक है, दिल खुश कर दिया। अब अगर रिजल्ट के बेसिस पे मोमेंटम आना था वो आ चुका है। अब अगर बाजार नेगेटिव होती है तो आपको पता है यहाँ पर क्या होने वाला है, ठीक है। अब ये इस चक्कर में मत पड़िएगा कि मैं नीचे नहीं खरीद पाया, मैं ऊपर खरीद के बैठा हूँ, मेरी गलती हो गई। तो ऊपर से अगर आप यहाँ तक गलती किए बैठे हो तो आपकी तकलीफ है। उसको समझने की कोशिश किस तरीके से करो, वही माइंडसेट निकालो, ट्रेडर हो या इन्वेस्टर हो। बहुत सारे स्टॉक्स हैं, मैं एक एक करके जिक्र करूँगा। देखिए एसबीआई कार्ड, सबको पता था रिजल्ट बहुत अच्छा नहीं आने वाला है, इनके रिजल्ट में तकलीफ होगी, और बाजार ने उसको पॉजिटिव वे में लिया, बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम आया। एक रेड कैंडल के बाद दो पॉजिटिव कैंडल बनना एक ठीक ठाक मतलब एवरेज रिजल्ट के बाद ये बड़ा सिग्नल है इसके लिए। क्या आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक नहीं करना चाहोगे अगर आपने 900 के आसपास लिया है और आपको 10% का मोमेंटम मिल, मिल गया है? स्विंग ट्रेड के लिए तो काफ़ी है ना ये।
और 900 का रेट इसने तीन दिन दिखाया है आपको लगातार, अभी रिसेंट की बात कर रहा हूँ, रिसेंटली बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पर आपको ये डिसीजन लेना है। लॉन्ग टर्म के लिए तो आपको पता है एसबीआई कार्ड आज से 10 साल बाद कहाँ खड़ा होगा कोई सोच भी नहीं सकता। अगर सब कुछ ऐसे ही चलता रहा तो एसबीआई कार्ड दस हज़ार पे होगा या पंद्रह हज़ार पे होगा, कोई नहीं जानता। अगले 10 साल में ये 10 गुना हो सकता है स्टॉक, बड़े आराम से हो सकता है। ठीक है, ये हो सकता है, इन्वेस्टमेंट की स्ट्रैटेजी है ये, तो आपके पोर्टफोलियो में होना ही चाहिए। लेकिन किस रेट पे होना चाहिए वो आप डिसाइड करोगे। इन्वेस्टर बनो, आईआरसीटीसी सबको अपने पोर्टफोलियो में रखना है, लेकिन अगर किसी ने 1600 पे खरीदा है और उसको 1800 पे जो प्रॉफिट मिल रहा है वो उससे खुश है और उसको लग रहा है कि नहीं नहीं ये प्रॉफिट अगर चला गया मुझे तकलीफ होगी, तो उसे तो प्रॉफिट बुक करना चाहिए ना। मैं आपको ट्रेडर नहीं बनाना चाहता, मैं आपके दिमाग में जो चीज़ चल रही है ना उसको निकालना चाहता हूँ कि आप सोचते क्या हो। अगर आप आईआरसीटीसी को सत्रह हज़ार पे बेचना चाहते हो आज से दस पंद्रह साल बाद, तो इंतजार कीजिए, क्योंकि सबको पता है अच्छा स्टॉक है चलेगा ही। मैं ये आपको बात समझाना चाहता हूँ। तो आपके लिए दस पंद्रह परसेंट ऊपर नीचे स्टॉक जाएगा तो कोई फ़र्क आपको पड़ेगा नहीं, समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाहता हूँ। लेकिन अगर आप एक लाख लगाए हो, वो एक लाख एक लाख दस हज़ार हो चुका है, तो दस हज़ार की अगर आपके पास अभी वैल्यू है, आप उसकी वैल्यू यूटिलाइज करना चाहते हो, you need to book profit share. आपका एक माइंडसेट जो है वो ट्रेडर वाला है, उसको आपको समझना ही पड़ेगा। समझ गए? हाँ, म्यूचुअल फंड्स में आपके साथ ऐसा नहीं हो पाता है क्योंकि वहाँ पर आपको यूनिट्स मिलती हैं, उसमें आपको स्टॉक स्पेसिफिक कुछ होता नहीं है। अभी देखिए साढ़े चार हज़ार पे बजाज फाइनेंस मिल रहा था, पाँच हज़ार दो सौ पचास के आसपास आकर खड़ा है। क्या करना है? प्रॉफिट बुक करके निकलना चाहिए अगर आपका माइंडसेट उस तरीके का है। लॉन्ग रन के लिए पता है अच्छा स्टॉक है। मैं अच्छे अच्छे स्टॉक्स की ही यहाँ पर बात कर रहा था, अब कुछ ऐसे स्टॉक्स की बात कर लेता हूँ जो अजीब सा मोमेंटम दिखाते हैं, कभी बहुत तेज़ी से ऊपर जाएंगे, कभी बहुत तेज़ी से नीचे जाएंगे। उन्हीं में से इंडसइंड बैंक जहाँ पर खड़ा है ना 925 से 930, बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। अगर बाजार सपोर्ट कर गई, ये रेजिस्टेंस ये तोड़ गया, फिर से चीर फाड़ में जाएगा, नहीं तोड़ पाया तो गिरावट दिखाएगा। अब गिरावट दिखाए 925 से ये 825 पे अगर वापस आता है तो आपकी तकलीफ बढ़ जाएगी, ऑफकोर्स सी बात है बढ़ जाएगी, तो आपको यहाँ पर प्रॉफिट बुक करना चाहिए। और ऐसे ही कैटेगरी बहुत सारे स्टॉक्स हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता, मैं कोई आपको रिकमेंडेशन नहीं दिया हूँ कि आप स्टॉक सेल कर दीजिए या बाई कर लीजिए। मैंने सिर्फ आपको स्ट्रैटेजी समझाई है कि एक अच्छा स्टॉक सबको पता अच्छा होता है, बस आपका रेट उसे डिफाइन करता है लॉन्ग रन के लिए कि आप उसमें क्या करोगे। ठीक है, तो बाजार सबको लग रहा है गिरेगी, हाँ भाई गिरेगी, लेकिन जब गिरेगी तो हवा नहीं लगेगी। इसके लिए क्या आप तैयार हो? फिर मत कहना कुछ कर ना सके। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिए, सुरक्षा मापदंडों का पूरा ध्यान रखिए, गर्म पानी का सेवन कीजिए, दिन में दो बार इंटेंस एक्सरसाइज जरूर कीजिए, और जो ट्रेडर और इन्वेस्टर के बीच की माथापच्ची है उसको खुद समझने की कोशिश किया कीजिए कि एक लाख पे अगर आपको आठ परसेंट दस परसेंट का फ़ायदा हो गया, आठ हज़ार दस हज़ार का, आप उससे खुश हो? अगर खुश हो तो आपका माइंडसेट वो है।
कुछ पैसा आपको उसके लिए ज़रूर निकालना चाहिए। इन्वेस्टमेंट करना है इंडेक्स फंड्स में करो। फिर अगर नहीं है इस तरीके का माइंडसेट तो आप सिचुएशन संभाल सकते हो अलग तरीके से, वो भी मैंने अन्य ढेर सारी वीडियोज़ में समझाई हुई है बात। स्टॉक को सही रेट पे सही समय पे कैसे पकड़ते हैं, किस तरीके से हम अपना पोर्टफोलियो सेलेक्ट करते हैं, उसके लिए आपको ढेर सारी वीडियोस अवेलेबल हैं चैनल पे। उनकी लेंथ थोड़ी सी लंबी है लेकिन आपको जरूर देखना चाहिए, आप वहां से काफ़ी कुछ सीखोगे। पोर्टफोलियो की परफॉर्मेंस कैसी आती है टीवीएस मोटर्स वाली, इससे पहले जो 400% प्रॉफिट वाली वीडियो है उसको आप देखकर समझ सकते हो। उसमें कुछ स्टॉक्स भी आपको बताए गए हैं जो हमारे पोर्टफोलियो का हिस्सा हैं। तो इस वीडियो को देखने के बाद आप उसको जरूर देखिएगा। मिलेंगे फिर से वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार, धन्यवाद।